जैसे कि हम अपने पुराने लेक्चर्स में भी बात कर चुके हैं कि हम बहुत सारे प्रीसेट्स और प्लगइन यूज़ कर सकते हैं अपनी एनिमेशंस को या फिर अपने इफ़ेक्ट्स को बेहतर बनाने के लिए। बहुत सारे प्रीसेट्स हमने ट्राई भी किए जो कि बने बनाए थे और कुछ ऐसे प्रीसेट्स भी होते हैं जो कि आप खुद भी क्रिएट करते हैं, फर्दर उनको सेव करके आप यूज़ कर सकते हैं। इस लेक्चर में हम बात करने लगे हैं loopFlow प्लगइन की, जो बेसिकली एक एक्सटर्नल प्लगइन है और ये एक परचेस्ड वर्जन आपको इसका ख़रीदना पड़ता है, ये फ्री नहीं है, आपको इसको इंटरनेट से बाय करना पड़ेगा, लेकिन जो इसका यूजेज है वो बहुत ज़बरदस्त है। loopFlow करता है क्या है बेसिकली कि आपकी जो स्टिल इमेज होगी और उसमें आप मास्क करके उसको एक ऐसा पाथ देते हैं, एक ऐसी चीज़ डिसाइड करते हैं डायरेक्शन कि वो उसको एनिमेट कर देता है। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है, बहुत ज़बरदस्त फीचर है इसका। आइए हम इसको देखते हैं। तो loopFlow प्लगइन को बेसिकली हम इस वक्त यूज़ करने लगे हैं और उससे पहले मैं आपको इसका तरीका बता दूं कि अगर आप यहाँ पर गूगल पे सर्च करेंगे loopFlow, आपके पास सबसे पहली वेबसाइट जो आ रही है a e scripts dot com, यहाँ से आपको आफ्टर इफेक्ट की और भी बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी। इस पर हम क्लिक करेंगे तो आप इसको यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। आप फर्दर देख सकते हैं इसकी प्राइस भी लिखी आ रही है और इसको फिर डाउनलोड करने का तरीका, वो जब जिस तरह से भी आप इसकी पेमेंट करेंगे ऑनलाइन, उसके बाद आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसके डाउनलोड होने के बाद बेसिकली आपके पास एक कंप्रेस फाइल आएगी, जिसको एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपके पास एक मेन फोल्डर आएगा और उस फोल्डर को आपने कॉपी करना है आफ्टर इफेक्ट के एक पाथ में जाके, जो मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। दूसरा तरीका आपके पास बास प्लगइन्स में ऐसा भी होता है कि आप जस्ट इस प्लगइन को डाउनलोड करते हैं, हो सकता है वो कंप्रेस फाइल हो, हो सकता है वो ना हो, लेकिन उसको अनकम्प्रेस या फिर एक्सट्रैक्ट करने के बाद आप उसको जब प्ले करेंगे, वो एक्जी फाइल होती है, जिस तरह के सेटअप फाइल्स होती हैं, वो प्ले करेंगे तो उसको आप ऑटोमेटिकली वो वहाँ पर उसको उस पाथ पे इंस्टॉल कर देगा, या फिर उसके सेटअप फाइल रन करने के बाद ही आफ्टर इफेक्ट में आप उसको डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं। तो उसको एक्सट्रैक्ट करने के बाद जब आपके पास मेन फोल्डर आएगा उसका, आपने उसको कॉपी कर लेना है और उसको फिर आप सी ड्राइव में जाएंगे, प्रोग्राम फाइल्स, एडोबी का फोल्डर है, उसके बाद Adobe After Effect, support files, यहाँ पर बहुत सारे फोल्डर्स हैं, लेकिन हमने जो इसको कॉपी करना है या जो मूव करना है बेसिकली प्लगइन्स के फोल्डर में करना है। हम ऑलरेडी कर चुके हैं, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर loopFlow का एक फोल्डर मौजूद है। अब आप जब इसको आफ्टर इफेक्ट में ओपन करेंगे तो वहाँ पर आपके इफेक्ट्स एंड प्रीसेट्स में loopFlow ऑलरेडी आ चुका होगा। हम आफ्टर इफेक्ट में जाते हैं और इसको यूज़ करके भी देखते हैं कि क्या ये कर सकता है loopFlow। जैसे कि हमने बात की थी कि ये एक स्टिल इमेज को एनिमेट कर देगा, उसमें कुछ ऐसे एलिमेंट्स जो भी आप उसको पाथ देंगे अपने मास्क के थ्रू, उस डायरेक्शन में या उस फ्लो में वो उसको बेसिकली एनिमेट कर देगा। तो मेरे पास यहाँ पर एक इमेज मौजूद है, आप देख सकते हैं कि इसका ये यहाँ पर स्मोक है और ये एक स्टिल इमेज है। इसको हम अपनी कंपोजिशन में उतार लेते हैं यहाँ पे।
क्विकली अगर मैं इस पर यहाँ पे टाइप कर लूँ loopFlow, क्योंकि मुझे नाम तो याद है, नहीं तो मैं चाहूँ तो मैनुअली भी जा सकता हूँ। और मेरे पास ये loopFlow के नाम से ये इफ़ेक्ट आ रहा है, मैं इसको डबल क्लिक करूँगा, उसके ऊपर ये अप्लाई हो जाएगा। तो अब हम इस पर बेसिकली अपना जो मास्क है, या फिर आप यूँ कह लें कि जिस डायरेक्शन में, जिस फ्लो में हमने उसको एनिमेट करना है, उसको डिफ़ाइन करने के लिए हम यहाँ पर पेन टूल के थ्रू अपना मास्क अप्लाई करते हैं। आ, मैं इसको थोड़ा जूम इन कर लूँ, टिल्डा की से मैं इसको फुल स्क्रीन भी कर सकता हूँ ताकि मुझे अपने मास्क को बनाने में आसानी हो जाए। तो यहाँ पर मैं पेन टूल लूँगा और उसके बाद यहाँ पर अपना मास्क, और मैंने नीचे से बनाना शुरू किया ताकि उसकी जो डायरेक्शन है उसका फ़्लो इस तरफ रहे। आप खैर बाद में भी इसको रिवर्स कर सकते हैं, लेकिन बेहतर तो यही है। अब आप देख सकते हैं कि ये एक अलग पोर्शन है, ये एक अलग पोर्शन है। ये आप पे डिपेंड करता है या आपकी जो इमेज है जिसको आप एनिमेट करना चाहते हैं कि आप उसको कहाँ से शुरू करते हैं और कहाँ तक मूव करते हैं, क्योंकि ये इसके बाद हम इसको अलग मास्क भी कर सकते हैं। और loopFlow बेसिकली एक साथ दो मास्क जो कि क्लोज हो रहे हों, यानी कि एक डायरेक्शन इस तरफ हो तो दूसरा इसकी इस तरफ हो, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल दोनों तरफ, मतलब उसको ऊपर नीचे या फिर राइट लेफ्ट पे दोनों मास्क का सहारा मिल रहा हो, उसके बीच वाला एरिया बेसिकली वो उसको एनिमेट करेगा। तो जिस तरह के ये एरिया हमने अगर कवर कर लिया है तो इसके बाद हम यहाँ पर सेकंड मास्क यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। अगर अभी मैं इसको यहाँ पे क्लिक कर दूंगा तो ये उस मास्क को कंटिन्यू कर लेगा, जो कि हमें बिल्कुल नहीं करना है इसे। इसका तरीका एक ये भी हो सकता है कि हम जस्ट इसको यहाँ क्लिक करें और लेयर को दोबारा सेलेक्ट करें। अब हम जो मास्क ड्रॉ करेंगे बेसिकली, तो अब उसने उसको एज अ मास्क टू, आप यहाँ देख भी सकते हैं, मास्क टू के तौर पे ड्रॉ करना शुरू कर दिया है। और इसके साथ पैरेलल हमने मास्क टू भी बना लिया है। हमने सिर्फ इसको अपने जो loopFlow हमारा प्लगइन है यहाँ पर जो हम इस पर लगा चुके हैं, अगर हम चाहते तो इसको बाद में भी अप्लाई कर सकते थे, मास्क पहले बना लेते, लेकिन अभी हमने पहले लगा लिया था। और यहाँ पर मास्क वन में हम इसको असाइन करेंगे। ऑब्वियसली अभी सिर्फ दो ही मास्क हैं तो इसलिए आपको मास्क वन मास्क टू नज़र आ रहा है। हो सकता है मल्टीपल हो, ज़्यादा मास्क हो एक ही सिंगल लेयर के ऊपर, तो फिर आपको जब दोबारा मास्क थ्री मास्क फोर पे काम करना हो तो उसके लिए आपको अलग से एक और दफ़ा loopFlow प्लगइन अप्लाई करना होगा। तो इसको मास्क वन को हम यहाँ से डिफ़ाइन कर देते हैं मास्क वन, और मास्क टू में हम यहाँ जाएंगे, मास्क टू में इसको हम मास्क टू, इसको हम फुल स्क्रीन कर लें, फिट कर लें एक दफ़ा। अब हम इसको यहाँ से एक दफ़ा प्रीव्यू के लिए प्ले कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये इस वक्त जो स्टिल इमेज थी उसने कितना अच्छे तरीके से उसके स्मोक को मैनेज किया। इसको मैं आपको जूम इन करके भी दिखा देता हूँ और फुल स्क्रीन भी हम इसको कर लेते हैं। तो आप देख रहे हैं इस दो मास्क के पीछे जो पैरेलल उसके थे उसके बीच वाले एरिया को इसने बड़ा स्मार्टली एनिमेट कर दिया कि ये जो धुआं निकल रहा है यहाँ से, जो स्टिल इमेज थी वो आपको एनिमेट होता नज़र आ रहा है। इसको हम प्ले करके देखते हैं। तो ये आप देख रहे हैं इस वक्त जो एरिया, जो मास्क हमने डिफ़ाइन किया था।
वो एरिया इस वक्त स्मोक था वो एनिमेट हो रहा है। फर्दर इसकी बहुत सारी और भी ऑप्शंस मौजूद हैं। इमेज के हिसाब से जितना उसमें एरिया जिसको आपने एनिमेट करना है आपको वो यहाँ से फर्दर सेटिंग्स चेंज करनी पड़ेंगी, कुछ प्रॉपर्टीज से आपको प्ले अराउंड करना पड़ेगा। मैं आपको कुछ बेसिक बेसिक चीज़ें इसमें ज़रा गाइड कर देता हूँ। जिस तरह मिसाल के तौर पे अभी इसकी डायरेक्शन है जो कि अलोंग जा रही है इस वक्त, अगर आप चाहें तो इसकी डायरेक्शन आप अगर अक्रॉस कर देंगे तो फिर ये इस तरह के अब पानी है बेसिकली ये अक्रॉस होना चाहिए और ये अलोंग है क्योंकि दोनों इस तरह साथ जा रहे हैं। अब इसको मैंने अक्रॉस कर दिया है और हम इसको प्रीव्यू करते हैं तो अब हम देखते हैं ये अक्रॉस में इसको किस तरह से ट्रीट करेगा। तो अब आप देख सकते हैं कि अक्रॉस जब हमने यहाँ से इसको सिलेक्ट किया तो इस डायरेक्शन में ये इस वक्त मूव कर रहे हैं। इसको आप देखिएगा, ये हमने इसको प्ले किया तो यहाँ से यहाँ इसकी मूवमेंट हो गई है जो कि क्योंकि मास्क वन और मास्क टू के बीच अक्रॉस ये मूव कर रहा है। ऑब्वियसली ये ऊपर की तरफ जा रहे हैं तो ये इसकी जो डायरेक्शन होगी वो अलोंग ही होगी और अलोंग ही इस वक्त जो है आप देख सकते हैं कि वो ऊपर की तरफ धुआं उठ रहा है तो वो अलोंग ही ऑप्शन आपको यहाँ पर रखनी पड़ेगी। फर्दर अगर आप थोड़ी सी इसकी स्पीड वगैरह को भी चेंज करना चाहते हैं तो जिस तरह आपके पास ये ऑप्शन है यहाँ पर एनिमेशन मूव ऑन की ये ट्वेंटी परसेंट है, इसको अगर हम एट्टी परसेंट कर दें let's see तो ये इस वक्त आपको इसकी मोशन जो है वो आपको तेज़ नज़र आएगी, जो कि थोड़ा सा ज़रा नेचुरल नहीं लग रहा आपको, तो बेहतर था कि इसको हम ट्वेंटी ही रखते। और फर्दर अगर आप चाहें तो बिल्कुल जिस तरह के ये बिल्कुल शार्प सा हो रहा है, अल्फ़ा में जाके आप थोड़ा सा इनको भी एडजस्ट कर सकते हैं। और इसको अगर मैं बैकग्राउंड को ऑफ़ करूं, आपको इस वक्त सिर्फ वो एरिया नज़र आ रहा है जो कि इस वक्त सिलेक्टेड है। अगर मैं इनको थोड़ा सा, अगर आप देख रहे हैं कि इस वक्त थोड़ा सा वो ओपेसिटी में भी या फिर इसके फेदर थोड़ा सा बढ़ रहा है, और इवन के आप इस वक्त अक्रॉस में भी इसको देख सकते हैं कि वो साइड से थोड़ा सा आपके लिए बेहतर हो रहा है, बिल्कुल वो एज या फिर क्रिस्प किस्म का आपको नज़र नहीं आएगा। फर्दर सेटिंग कर सकते हैं आप इसकी। बाकी ये ऑलरेडी काफ़ी हद तक बहुत रिफ़ाइन है, मतलब ऑब्वियसली आपने जो इसको मास्क भी देना है वो आपने थोड़ा सा वो भी इस तरह डिफ़ाइन करके देना है कि वो एरिया थोड़ा सा आप मार्जिन भी छोड़ें जहाँ पर वो उसको थोड़ी सी स्पेस मिल सके ताकि वो नेचुरल भी रहे। तो दो मास्क हमने अप्लाई किए एक loopFlow प्लगइन के ऊपर। अब हम थोड़ा सा देख सकते हैं उन दो मास्क की वजह से वो उसको इस तरह एनिमेट कर रहा है। अब हम एक और मास्क यहाँ पर इन डायरेक्शन में भी अप्लाई कर देते हैं ताकि हम ऊपर वाला जो बेसिकली स्मोक है उसको भी थोड़ा सा एनिमेट कर सकें। और उसके बाद हम जब तीसरा और चौथा मास्क ऐड करेंगे तो हम इसको यहाँ पर एक दफ़ा यहाँ से शुरू करते हैं और।
इतना एरिया ले लेते हैं, खाली जगह क्लिक करेंगे, दोबारा लेयर सेलेक्ट की ताकि हम इसके पैरेलल एक और मास्क बना सकें। अब इसमें आपके पास जो ऑप्शन होती है दो मास्क की होती है, जैसे कि हमने पहले बताया। मुझे एक और दफ़ा इस प्लगइन को अप्लाई करना होगा, जो कि ऑब्वियसली हो सकता है। आप देख सकते हैं दो loopFlow, एक यहाँ पर एक यहाँ पर आपके पास लग चुका है। अब इसके मास्क वन में जाके आपको मास्क थ्री, क्योंकि मास्क वन और मास्क टू ऑलरेडी पहले वाले प्लगइन के साथ अटैच हैं, आप यहाँ पर मास्क थ्री और उसके बाद जो इसका मास्क टू है उसको आप असाइन कर दें मास्क फोर। तो अब आपका जो ये एरिया है ये भी बेसिकली एनिमेट हो जाएगा। इसको भी हम रेंडर करके देखते हैं। और इसके रेंडर के बाद हम इसको प्रीव्यू करते हैं ताकि हम अपना थर्ड और फोर्थ मास्क का रिजल्ट भी देख सकें। इसको हम प्ले करते हैं तो आप देख रहे हैं कि ये आपके पास और साथ में ये भी एनिमेट हो रहा है। अब ये आप पे डिपेंड करता है कि आप एक ही पाथ को लेके चलते या फिर आप मल्टीपल कर सकते हैं, तो आपने जो बेहतर लग रहा होगा उस तरीके से आपने उसको लेके चलना है। तो आप देख सकते हैं कि बीच में अभी आप जब हम प्ले कर रहे हैं तो यहाँ पर थोड़ा सा गैप आ रहा है, इतना एरिया स्टैटिक सा लग रहा है। अगर हम थोड़ा सा अपने मास्क को रिफ़ाइन कर लें, मतलब कि हम इसको पीछे से और यहाँ से ले जाएं ताकि आपका वो भी इसमें अटैच हो जाए, और फर्दर इस वाले पॉइंट को भी जहाँ से ये शुरू हो रहा है थोड़ा सा हम इसको भी यहाँ पर इसको पीछे कर लें। इसको एक दफ़ा फिर हम रेंडर करके देख लें। और रेंडर के बाद अगर हम इसको प्रीव्यू करें तो आप देख सकते हैं कि इस वक्त ये बिल्कुल रिफाइन यहाँ से हो चुका है। वो जो बीच में एक ब्रेक हो रहा था वो बिल्कुल नहीं हो रहा। टोटली डिपेंड करता है किस तरीके से आप अपना मास्क अप्लाई कर रहे हैं, क्या उसकी डायरेक्शन है और कितना बाकी आपने फर्दर सेटिंग्स के साथ इसको रखा हुआ है। इसकी स्पीड भी हमने देख ली थी। फर्दर आपके पास और भी यहाँ पर ऑप्शंस हैं डिस्टॉर्शन वगैरह की, जिसको आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। और अभी आपने देखा कि हमने यहाँ पर जो मास्क यूज़ किया था वो बेसिकली अलोंग था। आप देख सकते हैं कि अगर हम यहाँ पर और भी दो मास्क अप्लाई कर दें, मिसाल के तौर पे हम यहाँ पर अक्रॉस में भी अगर इसको ट्राई कर लें या पानी के ऊपर, तो उसका रिज़ल्ट भी हम एक दफ़ा देख लेते हैं कि किस तरीके से अक्रॉस में ये इसको मैनेज कर सकता है। और ये सिंपल आपके पास स्टैटिक लाइन है और इसके बाद आपने मास्क और इस पर ऐड करना है।
इसके ऊपर अब हम loopFlow दोबारा एक और लगाएंगे क्योंकि हमने ये बेसिकली अब मास्क 5 और 6 ये इसको असाइन करना है। loopFlow 1 2 3, इस वक्त ये 3 loopFlow के इफेक्ट लग चुके हैं। हम इसको मास्क 1 में मास्क 5 देंगे। आपको लॉजिक समझ में बिल्कुल आ गई होगी क्योंकि हम अब सिर्फ इस मास्क 5 और मास्क 6 को बेसिकली एनिमेट कर रहे हैं। और यहाँ पर आपको एनिमेशन में अलोंग की जगह आपको यहाँ पर अक्रॉस करना पड़ेगा। तो जिस डायरेक्शन में हमने यहाँ से स्टार्ट किया था मास्क यहाँ पे एंड किया, तो ये इस डायरेक्शन में ही जाएगा हमारे स्टार्ट टू एंड पॉइंट। अगर आपने इसको इस तरफ अक्रॉस करना होता तो आप यहाँ पर रिवर्स की ऑप्शन है, आप ये भी अप्लाई कर सकते हैं। इसको हम रेंडर करके देख लेते हैं। तो इस तरह अभी हमने सिर्फ loopFlow को एक्सप्लोर किया, हमने देखा किस तरह से हमने एक स्टैटिक, एक स्टिल इमेज को हमने एनिमेटेड वीडियो बना दिया पूरा। और आप देख सकते हैं कि जितना भी आप उसकी ड्यूरेशन बढ़ाते, आप जितने भी उसमें मास्क और उसकी डायरेक्शन ऐड करते, आप उसको डिफरेंट चीज़ों को एनिमेट कर सकते थे। बहुत स्मार्टली, बहुत रियलिस्टिकली इसने उसको मैनेज किया है। तो इस तरह से आपके पास बेतहाशा और भी प्लगइन्स मौजूद हैं। ऑब्वियसली कुछ पेड हैं, कुछ आप फ्री यूज़ कर सकते हैं, और इन सब के कम्बिनेशन के साथ ही आपकी जो फाइनल आउटपुट है वो बेहतर से बेहतरीन हो सकती है। कुछ प्लगइन्स मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, बाकी आप ख़ुद भी थोड़ा सा अगर इन टच रहेंगे, आप चीज़ों को एक्सप्लोर करेंगे तो नई चीज़ें आती रहती हैं, क्योंकि ये ऐसे प्लगइन्स हैं जो कि इनके वर्जन्स और इसके बाद बहुत सारी और वेरिएशंस भी बार बार आपके पास आती रहती हैं। तो मिसाल के तौर पे मैं आपको कुछ नाम अगर इस वक्त लूँ तो रेड जाइंट एक कंपनी है जो कि इस तरह के प्लगइन्स बनाती है, प्रीसेट्स भी बनाती है, ट्रांजिशंस भी बनाती है, पार्टिकल्स, थ्री डी की चीज़ें आप देख सकते हैं। थोड़ा सा आप इसको एक्सप्लोर करें फर्दर। इनके मैजिक बुलेट है जिसके अंदर लुक्स, मोजो, डी नॉइज़र, फुटेज में अगर नॉइज़ आ जाता है तो उसको नॉइज़ को, उस ग्रेन्स को निकालने के लिए मतलब इनके पास एक प्लगइन मौजूद है। ऑब्वियसली इन पे काम करना पड़ता है, थोड़ा सा टाइम टेकिंग भी है, थोड़ा सा ये हैवी भी होते हैं, आपको सिस्टम भी बेहतर चाहिए होता है, लेकिन आप एक मेजर डिफरेंस देख सकते हैं कि किस तरीके से ये हेल्प आउट करते हैं आपके काम को अच्छा बनाने में। वीडियो को पायलट एक बहुत मशहूर वेबसाइट है जहाँ पर ट्यूटोरियल्स हुआ करते थे, फिर उन्होंने टेम्पलेट्स बनाना शुरू की। अब उनके भी बेतहाशा प्लगइन्स मौजूद हैं जिसमें एलिमेंट्स थ्री डी, ऑप्टिकल फ्लेयर्स वगैरह वगैरह और बहुत सारी चीज़ें इस तरह की वहाँ पर आप डाउनलोड कर सकते हैं वहाँ से। मोका प्रो बहुत ज़बरदस्त प्लगइन है आपकी ट्रैकिंग के लिए, ऑब्जेक्ट रिमूवल के लिए या फिर कोई एडवांस मास्किंग और एनिमेशन के लिए। स्टेबलाइज भी आप इस पर कर सकते हैं।
तो ये प्लगइन्स तो चंद वेबसाइट्स हैं जो मैंने आपको बताई, इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं जहाँ पर आप अगर सर्च करेंगे आपको चीज़ें मिलती जाएंगी। पेड चीज़ें अलग से हैं और कुछ फ्री भी हैं। आप इनको डाउनलोड करें, इनको एक्सप्लोर करें, इनको सीखें, इनके ट्यूटोरियल्स भी मौजूद हैं और बाकी जो रिज़ल्ट है वो भी आपके सामने होगा। तो उनको डाउनलोड करें, इनको इंस्टॉल करें, इनकी प्रैक्टिस करें और अपने काम को बेहतर करें। और इंशाल्लाह और लेक्चर्स में फिर हम मज़ीद और चीज़ों के ऊपर, एडवांस चीज़ों के ऊपर बात करेंगे।